Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है फोर्थ ऑफ सितंबर, बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में। दोस्तों, कल की तारीख में यहाँ पर हमने देखा था एक बहुत बड़ी तेज़ी हमारे सामने निकल कर आई थी, क्योंकि यहाँ पर Vodafone Idea का एक प्लान है जिसके ज़रिए ये 1.5 बिलियन डॉलर के लगभग जुटा सकते हैं अपनी इक्विटी को बेचकर। अब चूंकि इसको लेकर ये काफ़ी सारे अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर से बात कर रहे हैं जो कि डोमेस्टिक भी हैं और ग्लोबल भी हैं, तो यहाँ पर आपको बड़े-बड़े नाम जानने के लिए मिलेंगे जैसे कि गोल्डमैन सैक, मॉर्गन स्टैनले और इसी तरीके से हमारे जो डोमेस्टिक प्लेयर हैं एक्सिस कैपिटल, कोटक इन्वेस्टमेंट, तो ये सारे लोग हैं यहाँ पर जो इनकी इक्विटी को खरीद सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अभी सिर्फ ये एक न्यूज़ है, इस चीज़ को आपको समझना होगा। और उससे भी बड़ी बात को जिसको आपको समझना है वो ये कि देखिए यहाँ पर आज की तारीख में एक बहुत गैप डाउन ओपनिंग हुई है निफ्टी की, तो यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी गिरावट थी जिसको आप देख सकते हैं और यहाँ पर एक गैप भी बन चुका है ऊपर। अब यहाँ पर इसको फिल करने के लिए कल की तारीख में हो सकता है हम ऊपर जाएं, लेकिन उसके बाद सेकंड हाफ तक हो सकता है हमारे सामने गिरावट निकल कर आ जाए। लेकिन आप इस चीज़ को बिल्कुल समझ सकते हैं कि यहाँ पर ये जो ग्यारह हज़ार वाला लेवल है, इस जगह पर जब तक ये नहीं टूटता तब तक मार्केट कहीं ना कहीं आप इस चीज़ को समझिए कि ये अप ट्रेंड में है। लेकिन यहाँ पर जैसे एक बेयरिश एंगल्फिंग हुई थी और उसके बाद यहाँ पर इसको रेस्पेक्ट नहीं किया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज की तारीख में जिस तरीके की गैप डाउन ओपनिंग रही है जिसके थोड़े से ग्लोबल रीजंस भी हैं, तो यहाँ पर अभी जिस चीज़ को हमको देखना है वो है आरएसआई। देखिए आरएसआई पर तकरीबन ये जो 55 का लेवल था लगभग ये हमने तोड़ दिया है यहाँ पर, जिसको आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सपोर्ट की तरह हम इसको काम करते थे, यानी कि जब भी हम नीचे जाते थे तो वो हमारे लिए कहीं ना कहीं एक ऐसा लेवल बनता था जो कि एक नया लेवल था जिसको हमने कभी दोबारा तोड़ा नहीं है। तो यहाँ पर अब सिचुएशन ये है कि इसको लगभग अब हम तोड़ते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, तो हो सकता है कल की तारीख में शायद एक रिकवरी की गुंजाइश है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो आप मान लीजिए कि फिर हम तकरीबन तकरीबन 40 के लगभग जा सकते हैं और यहाँ पर ये मार्केट साइडवेज हो जाएगी। तो यहाँ पर ये सिचुएशन बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। तो निफ्टी अगर गिरता है तो डेफिनेटली यहाँ पर आइडिया में एक चीज़ जो समझने वाली है वो ये कि देखिए नीचे एक गैप बना हुआ है, तो ये गैप को फिल करने के लिए नीचे आ सकता है और डेफिनेटली अगर आप इसको देखेंगे तो आप हिस्टोरिकली देख सकते हैं कि अपना गैप फिल करना ही ये हमेशा नीचे आता है और हाथों हाथ अपने गैप को फिल करने की कोशिश करता है। अगर आप आज की तारीख में भी देखेंगे तो यहाँ पर हाँ, आज तो हमको एक तेज़ी देखने के लिए मिली है, लेकिन यहाँ पर देखिए सेंटिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा हावी हैं, इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। वहीं देखिए जब भी कोई स्टॉक अपने 65 के आरएसआई को क्रॉस करता है तो यहाँ पर ये मोमेंटम पकड़ लेता है, जैसा कि हमने मोमेंटम देखा है। लेकिन अब क्या है, ये 65 के लगभग देखिएगा कहीं स्टे कर रहा है। अगर इसको ये तोड़ देता है और नीचे की तरफ आता है तो आप मान लीजिए कि फिर ये काफ़ी नीचे तक आएगा और अपने गैप को फिल करेगा जो यहाँ पर बना हुआ है। तो सिचुएशन आपकी समझ में आ गई होगी। कहने का मतलब ये है कि आप यहाँ पे अपने आप को बिल्कुल भी ट्रैप होने का मौका मत दीजिए।
आप इसको नीचे पकड़ने की कोशिश करिए तकरीबन दस रुपये के आसपास, तो वहाँ पर जब इसका गैप फिल हो जाएगा तब आप इसको खरीद सकते हैं और तब थोड़ा सा आप यहाँ पर इसको प्ले कर पाएंगे, वो भी तब जब इसका आरएसआई तकरीबन अड़तालीस के लगभग हो, क्योंकि आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए अड़तालीस के आरएसआई पर ये हमेशा सपोर्ट लेता है और यहीं पर देखिएगा जब ये साइडवेज था तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से ये काम कर रहा था, यानी कि यहाँ पर तकरीबन तकरीबन अगर आप देखेंगे तो 45 से 65 की एक रेंज है इसके अंदर, जो कि एक साइडवेज की तरीके से हमको दिखाती है। तो सिचुएशन जो है वो यहाँ पर ये है कि आपको अगर इसको पकड़ना है तो अड़तालीस के आरएसआई के लगभग ही पकड़िए। अगर आप उससे पहले कहीं कोशिश करेंगे तो मुझे लगता है कि आपके हाथ यहाँ पर इस स्टॉक में जल सकते हैं। तो सारी सिचुएशन को आपको समझना चाहिए। यहाँ पर मार्केट जो है वो काफ़ी ज़्यादा गिरावट की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर अभी भी मौका है कि आप अगर इसमें अपने लिए जगह बनाना चाहते हैं तो अभी बिल्कुल भी कोशिश ना करें। चूँकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी प्रीवियस क्लोजिंग जो कि 12.55 के लगभग थी, आज हमारी क्लोजिंग हुई है 12.05 के लगभग। अब यहाँ पर सिचुएशन क्या है देखिएगा, एक बहुत बड़ा ट्रेड हमारे सामने होता हुआ दिखाई पड़ता है, लेकिन यहाँ पर आपको सारी सिचुएशंस को समझना है और तब काम करना है, वरना आप यहाँ पे ज़रूर ट्रैप हो सकते हैं, क्योंकि अभी सिर्फ यहाँ पर न्यूज़ आ रही हैं और न्यूज़ आते वक्त हमेशा सबसे ज़्यादा ट्रैप होते हैं रिटेल निवेशक। तो अपने आप को बचाने की कोशिश करिए, गैप को फिल करने है डेफिनेटली नीचे आएगा। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.